इंग्लिश कैसे सीखें यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम इस स्टोरी को ट्रांसलेट करेंगे और इसकी वर्ड मीनिंग भी आपको बताएंगे और साथ में आपको ग्रामर से जुड़ी और टेंस से जुड़ी भी बातें बताएंगे, जिससे आपका इंग्लिश लिखना, पढ़ना, बोलना और समझना आसान हो जाएगा। तो देखते हैं इस स्टोरी में क्या है। The ant and the Dove, चींटी और फाख्ता। एंट का मतलब क्या होता है? चींटी, जैसा हम जानते हैं। और Dove, Dove एक पक्षी होता है कबूतर जैसा, जिसे हम पड़की भी कहते हैं और फाख्ता भी कहते हैं। क्या कहते हैं? फाख्ता। बिल्कुल ये कबूतर जैसा बहुत ही इनोसेंट सा दिखने वाला ये पक्षी होता है। तो इस कहानी को अगर आप पूरा सुनते हैं तो आपके अंदर परोपकार की भावना उत्पन्न होगी, दूसरों की मदद करने की भावना आपके अंदर ज़रूर आएगी। ये बहुत ही अच्छी स्टोरी है। ये स्टोरी मुझे अब तक की सबसे अच्छी स्टोरीज़ में से एक लगी है। तो चलिए देखते हैं। वन हॉट डे, एक गर्मी के दिन। हॉट डे का मतलब गर्मी के दिन, उस दिन गर्मी पड़ रही थी। An ant was searching for some water, एक चींटी कुछ पानी ढूंढ रही थी। सर्च फॉर, सर्च फॉर का मतलब क्या होता है? ढूंढना। क्या होता है? ढूंढना। सर्च फॉर का भी मतलब ढूंढना होता है, लुक फॉर का भी मतलब ढूंढना होता है और फाइंड का भी मतलब एक तरह से देखा जाए तो ढूंढना होता है। इन तीनों शब्दों का मतलब ढूंढना होता है। ठीक, अगर आप किसी से कहें फाइंड योर पेन, तो अपनी कलम ढूंढो, इसका मतलब ये होगा। देखते हैं कि एक चींटी कुछ पानी ढूंढ रही थी। After searching round for some time, इधर उधर कुछ देर ढूंढने के बाद, आफ्टर सर्चिंग ढूंढने के बाद, अराउंड का मतलब है इधर उधर आसपास, फॉर सम टाइम कुछ देर तक, शी फाउंड अ लेक, उसे एक झील मिली। लेक का मतलब क्या है? झील। और फाउंड फाइंड का सेकेंड फॉर्म है, इसका मतलब होता है पाना या फिर मिलना। तो शी फाउंड, उसे मिली एक झील। She climbed a blade of grass, वो एक घास की पत्ती पर चढ़ गई। ब्लेड का मतलब यहाँ पर होगा घास जिस तरह से अगर निकली है तो वो इस पर चढ़ गई, ये इसे ब्लेड कहेंगे ग्रास की। ठीक, ये घास की पत्ती पर चढ़ गई। In order to reach the lake, झील तक पहुंचने के लिए। ये है वर्ड इन ऑर्डर टू, ये बहुत ही अच्छा वर्ड है, इसका मतलब होता है के लिए। क्या होता है? के लिए। रीच का मतलब पहुंचना, लेक का मतलब झील। झील तक पहुंचने के लिए वो चढ़ गई एक घास की ब्लेड पर।
बट लेकिन while making her way up, लेकिन ऊपर जाते समय, मतलब while making her way up, इसका मतलब होगा ऊपर जाते वक्त, यानी वो जब चढ़ रही थी उस घास पर तब she slipped and fell into the water, वो फिसल गई और पानी में गिर गई। स्लिप्ड का मतलब, स्लिप का मतलब क्या होता है? फिसलना। तो वो स्लिप्ड फिसल गई, एंड फेल, फेल का मतलब गिर गई। ये फॉल का सेकेंड फॉर्म है, इसको मैंने कई बार आपको बताया है। वो पानी में गिर गई। As she did not know how to swim, जैसा कि वो तैरना नहीं जानती थी। She started drowning, वो डूबने लगी। स्टार्टेड का मतलब यहाँ पर क्या है? लगी, हम कहेंगे शुरू हो गई, उसका डूबना शुरू हो गया। ड्राउनिंग का मतलब होता है डूबना। क्या होता है? डूबना। एक वर्ड होता है, इसके पहले भी मैंने आपको बताया था सिंक, सिंक का भी मतलब डूबना होता है। She started shouting for help, वो मदद के लिए चिल्लाने लगी। शाउट का मतलब होता है चिल्लाना। क्या होता है? चिल्लाना। She started shouting, वो चिल्लाने लगी, फॉर हेल्प, मदद के लिए। नियर बाई, पास में ही, नियर बाई का मतलब है पास में ही, पास में ही, पास में ही। अ ब्यूटीफुल Dove, एक सुंदर सा फाख्ता, वॉज वॉचिंग ऑल दिस, ये सब देख रहा था। वॉचिंग का मतलब क्या है? ध्यान से देखना। ऑल दिस, इन सारी चीज़ों को वो देख रहा था। When she saw that, जब उसने ये देखा कि the ant was in trouble, कि ये चींटी मुसीबत में है, परेशानी में है। She saw, saw का मतलब देखा, ट्रबल, ट्रबल का मतलब होता है परेशानी, या फिर हम कहेंगे इसे मुसीबत। She quickly plucked a leaf, जल्दी से उसने एक पत्ती तोड़ी। क्विकली का मतलब क्या है? जल्दी से, जल्दी से। प्लग्ड का मतलब तोड़ी, अ लीफ, लीफ का मतलब होता है पत्ती। उसने एक जल्दी से पत्ती तोड़ी फ्रॉम नियर बाई ट्री, पास के ही पेड़ से, एंड और ड्रॉप्ड इट, और इसे छोड़ दिया। ड्रॉप्ड का मतलब यहाँ पर क्या है? छोड़ना, उसने छोड़ दिया। इन द वाटर, पानी में, नियर द Ant, चींटी के पास। नियर द Ant का मतलब क्या है? चींटी के पास उस पत्ती को उसने छोड़ दिया। द Ant, वो चींटी, ग्रेटफुल फॉर द हेल्प, मदद के लिए वो शुक्रगुजार थी। ग्रेटफुल का मतलब क्या है? देखिए एक होता है ग्रेट, ये होता है जी आर ई ए टी, इस ग्रेट का मतलब होता है महान या फिर बड़ा, लेकिन ये जी आर ए टी ई होता है ग्रेट, इसका मतलब होता है परोपकार करना। यहाँ पर है ग्रेटफुल, तो इसका मतलब हुआ एहसानमंद, ठीक, हम इसे कहेंगे ग्रेटफुल फॉर द हेल्प, वो उस मदद की एहसानमंद हुई, उसने उसे परोपकार माना। क्विकली, जल्दी से, क्लाइम द लीफ, और वो पत्ती पर जल्दी से चढ़ गई।
The dove then picked up the leaf, फिर उस फाख्ता ने उस पत्ती को उठा लिया। पिक्ड अप का मतलब क्या है? उठा लिया। फ्रॉम द वाटर, पानी से, एंड और dropped it on dry land, और इसे सूखी ज़मीन पर रख दिया। यहाँ पर ड्रॉप्ड का मतलब क्या होगा? रखना। ड्राई लैंड का मतलब सूखी ज़मीन, ड्राई का मतलब होगा सूखी, सूखी ज़मीन, लैंड का मतलब होगा धरती या ज़मीन, उसने रख दिया। She had saved the ant's life, उसने चींटी की ज़िंदगी बचा ली थी। हैड सेव्ड बचाई थी, द एंट्स लाइफ चींटी का जीवन, चींटी की ज़िंदगी। देखिए यहाँ पर एपोस्ट्रॉफी है, एस है, इसका मतलब होता है का, के, की, तो एंट्स लाइफ चींटी की। ठीक, चलिए देखते हैं आगे। सम डेज लेटर, कुछ दिनों बाद। लेटर का मतलब क्या है? बाद। कुछ दिनों बाद। A hunter came to the forest, एक शिकारी जंगल में आया। हंटर का मतलब क्या है? शिकारी। केम का मतलब आया, टू द फॉरेस्ट जंगल में। फॉरेस्ट को वुड भी कहते हैं, woods. He was walking near the ant's home, वो चींटी के घर के पास टहल रहा था। ही वॉज वॉकिंग, वो टहल रहा था, नियर द एंट्स होम, चींटी के घर के पास। ही सेड, उसने कहा, टू हिमसेल्फ, अपने आप से, उसने अपने आप से कहा, आई विश, काश, I could find a Dove, काश कि मुझे एक फाख्ता मिल जाता, to present to the king, राजा को उपहार देने के लिए। काश कि मुझे एक फाख्ता मिल जाता राजा को उपहार देने के लिए। प्रेजेंट का मतलब यहाँ पर क्या है? उपहार, जिसे हम गिफ्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? Gift. He would be happy and reward me, वो खुश हो जाता और मुझे इनाम देता। ही वुड बी हैप्पी, वो खुश हो जाता, एंड रिवॉर्ड मी, रिवॉर्ड का मतलब होता है इनाम, इनाम देना, तो वो मुझे इनाम देता। The ant heard the hunter, चींटी ने उस शिकारी की बात सुनी। हर्ड द हंटर का मतलब क्या है? शिकारी की बात उसने सुनी। हर्ड का मतलब सुनी, ये हियर का सेकेंड फॉर्म है। शी न्यू दैट, वो जानती कि the Dove was one of the prettiest birds in the forest, वो जानती थी कि ये फाख्ता जंगल में सबसे प्यारे पक्षियों में से एक है। प्रीटी का मतलब होता है लवली, जिसको मैंने आपको बताया है प्रीटी, ये प्रीटीएस्ट उसी से बना है।
She quickly climbed on to the pants of the hunter. वो जल्दी से शिकारी के पैंट पर चढ़ गई। क्विकली का मतलब जल्दी से, क्लाइम्ड ऑन चढ़ गई, to the pants of the hunter, उस हंटर के पैंट्स पर। एंड और स्टार्टेड क्लाइंबिंग, और चढ़ना शुरू कर दिया। टुवर्ड्स हिज नेक, उसके गर्दन की तरफ चढ़ना। टुवर्ड्स का मतलब क्या होता है? की ओर, की ओर, वो उसके गर्दन की ओर चढ़ने लगी। जस्ट देन, तभी, जस्ट देन का मतलब क्या है? तभी, तभी क्या हुआ? The hunter saw the beautiful dove, शिकारी ने उस सुंदर फाख्ता को देखा। Sitting in a tree nearby, पास के ही एक पेड़ पर बैठे हुए। सिटिंग का मतलब बैठे हुए, नियर बाई का मतलब पास के। He crept slowly towards the dove, वो दबे पांव धीरे धीरे उस फाख्ता के पास गया, फाख्ता की ओर गया। क्रिप्ट का मतलब क्या है? दबे पांव चलना, चुपके से, ठीक है, हम यहाँ पर क्रिप्ट को कहेंगे चुपके से, चुपके से, और स्लोली का मतलब धीरे धीरे, धीरे धीरे। टूवर्ड्स का मतलब जैसा मैंने आपको ऊपर बताया की ओर। He wanted to throw the net, वो जाल फेंकना चाहता था। ओवर हर, उसके ऊपर, टू ट्रैप हर, उसे फंसाने के लिए, वो उसे फंसाने के लिए उसके ऊपर जाल फेंकना चाहता था। यह है थ्रो। थ्रो का मतलब होता है फेंकना। इसका सेकेंड फॉर्म क्या होता है उसकी स्पेलिंग आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा, मैंने अपनी पिछली वीडियोस में इसे बताया है। द Ant सॉ, चींटी ने देखा, what was about to happen, जो होने वाला था। हैपन का मतलब होता है घटित होना या फिर होना, किसी घटना का होना या फिर घटित होना। शी बिट हार्ड, उसने जोर से काटा। बिट का मतलब क्या होता है? काटना। ये बाइट का सेकेंड फॉर्म है। एक होता है बाइट, बाइट का मतलब दांत से काटना, तो बिट है सेकेंड फॉर्म, उसने काटा। हार्ड बहुत जोर से, ऑन द हंटर्स नेक, शिकारी की गर्दन पर। फीलिंग द इच, खुजली महसूस करके। The hunter slapped his neck loudly, शिकारी ने अपनी गर्दन पर जोर का चाटा मारा। स्लैप्ड का मतलब क्या है? चाटा मारना, चाटा मारना। तो उसने चाटा मारा। लाउडली का मतलब जोर से, जोर से। The loud noise alerted the dove, जोर की आवाज ने फाख्ता को अलर्ट कर दिया, उसे सचेत कर दिया। अलर्ट का मतलब क्या होता है? सचेत, या फिर जिसे हम कहते हैं सावधान, ज़ोर की आवाज़ ने उसे सावधान कर दिया। And she flew to safety, और वो सुरक्षित जगह के लिए उड़ गई। सेफ्टी का मतलब क्या है? सुरक्षित स्थान पर सुरक्षा के लिए वो उड़ गई। Even the ant jumped from the hunter's neck to safety, यहाँ तक कि वो चींटी भी शिकारी के गर्दन से कूदी और वो भी सुरक्षित स्थान पर चली गई। इवन, इवन का मतलब यहाँ पर क्या है? भी। यहाँ इवन द Ant चींटी भी, जिसे हम ऑल्सो कहते हैं या फिर टू कहते हैं। जम्प्ड कूदी। लेटर इन द डे, दिन ढलने के बाद, the Dove came to thank the Ant, वो फाख्ता चींटी का शुक्रिया अदा करने आया। एंड और दे बिकेम गुड फ्रेंड्स, और वो दोनों अच्छे दोस्त बन गए। The Dove केम, फाख्ता आया, टू थैंक शुक्रिया अदा करने के लिए, धन्यवाद देने के लिए, द Ant उस चींटी को, एंड दे बिकेम, बिकेम का मतलब होता है होना या फिर बनना, तो दे बिकेम गुड फ्रेंड्स, वो अच्छे दोस्त बन गए, वो अच्छे दोस्त हो गए। इस तरह से हमने देखा कैसे पहले वो फाख्ता उस चींटी की जान बचाता है, फिर बाद में वो चींटी उस फाख्ता को जाल में फंसने से बचा लेती है। तो हमें इस कहानी से ये सबक मिलता है कि हम हमेशा दूसरों की मदद करें, क्योंकि जब हम किसी की मदद करेंगे तो दूसरा भी हमारी मदद करता है। उम्मीद करता हूँ इस स्टोरी में बताई गई वर्ड मीनिंग आपको अच्छी लगी होगी। आपको सबसे अच्छी वर्ड मीनिंग कौन सी लगी इसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने किसी न किसी एक दोस्त को ये वीडियो शेयर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।